नमस्कारो प्राणाम स्वागत आपका तुद्ध माइनक्राफ्ट में वापिस से एक बार और यह मेरी एक न्यूर सीरीज है जो की मेरे वर्ल्ड की है जो की वर्ल मेरा दो-तीन साल पुराना है एंड गईस यहाँ पर न आपको मैं स्टोरी बताऊंगा तो सही बत यह मैं कहां आके रखा वह एक सेकंड यह तो सिक्वा जगा आत जो आइन नीचे और एक थे हुआ को के रहते हम लग ओपर को पना वर खोड़ रहा हुआ कंड यह ओक के मैं ऊपर खोड़ा FIFA 1 eंड आप मैंने ले लिया एक ब्लोक वैम स्वक्राइब से हम जल्दी से जल्दी ले यह कौ लगाया ना इसको पता नहीं कौन लगाया जी इसको खोल़तों के निकलते हैं जल्दी-जल्दी अबहाँ है ये कुषुदा अबह यह कौन अबहाँ तो घाइस मैं को ना पताता हूं इस वर्ल्ड की तो यह किसा यहां से शुरू होता है जब मैं एक वर्ल क्रियेट कर रहा था दो तीन साल पहले जब मैं एकदम नूप था मेरको माइनक्राफ्ट के बारे में पता चला था तब का टाइम है यह बाकि अभी तो बहुत से चेंज हो चुके होंगे इस वर्ल में और आपको हैरानी होगी यह जानकर कि यह वर्ल ना दो में मैं और मेरा एक दोस्त माइन ब्रॉल वह हम दोनों खेलते थे और स्टार्टिंग स्टार्टिंग में अम लोग दोस्त के टाइप रहते थे बट सड़नली जैसे जैसे हम लोग के पास माल आया ना वैसे वैसे अंदर यंदर वह कुछ इविल प्लैंस बनाके रखा था ज और जब मैं आके देखा हूं ना तब मुझे पता चला है और यह वर्ल आदे भाग में क्यों दिवाइड है यह मुझे यह मुझे भी नहीं पता एक्चुली इसकी मिस्ट्री क्या है हम लोग बाद में कभी सॉल्व करने वाले एंड अभी मैं बहुत साल बाद लाइक इस व पाउचनी पाएंगे डिश्ट्राइड वर्ल देखने के लिए पर मैं देखना चाहता हूं भाई डिश्ट्राइड कैसे है कि एक सेकेंड इस चेश्ट को खो शील्ड तोतम है और स्वार्ड एक यूविल रिग्रेट इस हैं यह क्या होता है एक तोतम भी है है 45 61 511 एक सेकेंड क्या था 45 65 11-2 नोइट अब एस सालिक यह यह कुण दे रहे वे कॉल्रीनेज ओर यह जैसले लगता है ना जैसा बोनस चेस्ट वह से लग रहे है ने बोनस चेस्ट में इससे अच्छा नहीं मिलता इतम और कुछ तो मिलता होगा उसमें एक सेकेंड भाई ओके यह देखो हमें मिला है तोतम शील्ड और एक स्वार्ड तोतम अभी नहीं लगाते हैं छोड़ो तोतम को लगाने की जरूरत नहीं है और कुछ नहीं है यह आपे हम लोग को देखते हैं अभी कहां जाना है इस वक्त कोडिनेंट को फॉलो करने रहें डेंगे साथ है ना और क्या ही कर सकते हैं तो कोडिनेंट फॉलो करते हैं 45 याने यहां को 45 ओविद यहां पे एक चीज मिली तौ जो है ना मिली एक सेकेंड मिली ओके यह ही यह 41 हा जमार्प कौन यू एक से के यह कोई तो मारा अभी यू विल बी हैपिय एंड एंगरी एंड स्केर्ट टू सी मी वेलकम मैं फ्रेंड क्या लिखा है एम आए के बाद दो दैश फिर बी के बाद चार दैश एम के बाद एक दैश कि माइन ब्राल एम सी तो नहीं लिखा एम आए एनी दो दैश हो गए बी के बाद आरे डबलू एल चार दैश एम सी वेट यू विल सी मी आज़ एफ बट आए विल बी और डबलू ओ के बाद तीन डैश और एक बाद चार दैश एफ के बाद कितने हैं पांट यू विल सी मी आज और फ्रेंड हो सकता है क्या बट आई विल बी और वर्ष्ट और यह क्या लिखा है फ्रेंड का ओपोसित क्या होता है एनीमी वर्ष्ट एनीमी को कर दो कर दो आए कर दो आए वह अच्छानक रात तुई है भाई कौन तोड़ा भागो भाई भागो मैं रुकना यह नीचा भाई साहब बिजली गलत कड़करिये ब्रो मैं नहीं रुकरा भाई यहां से निकल लो भाई निकल लो एक सके कोई आतो नहीं रहा ना कि ओके चुप चप निकलो मेरे को ऐसा लगा अभी कोई आया मेरे पीछे भाई मुझे नहीं पता क्या हो रहा इदर वेको ना बस कहीं पर जाके ना यह रात को गुजारना रहेगा कोई मारा ना कि वह दैमेज मिला एं यह क्या अबे अबे क्या है अबे दिन रात दिन रात क्या दान फिर से रात हो गई फिर दिन हो गया अबे बस करो भाई मुझेए झाल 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 आगे मत आना कलवाद चलाओंगा दाइरेक्ट अभी ते साले तू मत दिखा मर को झाल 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 मत चलाओ ख साली आख से तू यह और आख मैं अड़त आख सिद्टिक्ट अग्डार स्वैजिग्ण थे काई आख से सिट्रा यह श्रूजिगूट अब अधे टीपी कियं मुझे अधे को यह अधे इदर किसी ने तीपी किया हैं मुझे बताओ कुं तो थे तो मुझे यह अध कि अब तू को ने बे और यह ब्लॉक लगा के छिपने की कोशिस क्यों कर रहे रहे ए ब्लॉक तोड़ यार तू दिमाग मत खराब कर अभी आना भार आना भाई कि यह से चिपा चिपी कर रहे भई अभे अब वैब बात करने टो कर वरणा टायम खोती मत कर अभे किदर जा रहे हैं मैं कुछ पूछ रहा हूं यह मैं कुछ पूछ रहा हु तरह से ए अरे बता मत कहल मेरे मूनें जिपा चित क्हेलने का अरे क्या है अरे इसको छिपा चिपी छुपा छुपा छुपी सब बंद भाई अभी अभी सीरियस तोक्स खरण वस्थाट बाद में करना है चुपा चुपी उत्ना ही शोग है बाद में केञे हां तो अभी बोल क्या हुआ कोन है तुई या पर कहां से आया कि हाँ हो मांद बोल के बारे में बता रहा था तू भाई यह बौल है तो क्या कुछ भी मत बोल रहा है कि यह अभी हाफ आर्ट में वन हार्ट में कैसे कैसे भई जिन्दा कैसे है और बोल रहा है कि यह वह हां वो तो मुझे भी पता है कि हाफ में दिवाइड और इसने भी मुझे बोला कि आदा वल गया है भाइस सहाब और उसने बोला उसी का यहां पर इसकी हेल्थ फुल क्यों नहीं हुए मालूम है इसने मुझे बताया कि इस वर्ल में किसी के किसी भी खाने के स्टफ से काने की अगर हमें रीजन करना है तो हमें गोल्डेन एपल चाहिए रहेगा क्योंकि इस वर्ल में किसी तो तरह उस बंदे बंदे ने रीजन को आफ कर दिया मतलब काली अभी गोल्डेन एपल एंचैनटेल एपल से हम रीजन कर सकते हैं एंदि फिलाल इसके पास भी एक स्टैक की गोल्डन एपल है यह तो जैसे तैसे सर्वाइब कर देगा यह हमारे लिए उसने स्टोर करके रखे हैं भाई सहाब ओके गाईस तो इस वीडियो के लिए इतना ही आई होप आपको यह गेम प्ले अच्छा लगा रहेगा एंद इस सीरीज के भी आगे पास आने वाले हैं साथ ही साथ मैजिक लैंज भी हम लोग कंतिनू करने वाले अभी एंड बस यहाँ पर रात हो गई है तो हम यहाँ पर खड़े में खोद के चुपे हुए है ताकि कोई माइन ब्रोल का बच्चा उसका उसका जो भी है वो आएगा हमें नहीं मार पाए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड बाई